पंजाब में भगवन मान ने होशना की है कि पंजाब में आप जो है सभी लोगों को जो है घर गर राशन जो है वित्रन किया जाए इस मुद्दे पर हमारे साथ बाचेत करने के लिए तरंचुक जी है चो बीजेबी से मासचीव है सर किस तरीके से देख रहे हैं इसको ऐसा है कि पूरे देश के अंदर जब से कोवीड चला है परधान मंतिरी शीरी नरेंदर मौदी जी ने देश के 80 करोड लोगों को फ्री राशन दिया है और दो साल की अनकी आत्म निर्वर भारती जोजिना के तहत ये राशन दिया जा रह नरेंदर मौदी जी की सरकार दे रही है और आप केंदर सरकार ने घोषना की है ये राशन 31 मार्ज से सितंबर तक 6 मीने के लिए ओर बढ़ा दिया गया है ठीक है अच्छी बात है अगर नरेंदर मौदी जी ने जो गरीबोंगों लिए राशन दिया है वो गरीब के घर पहुंचना चाहिए और उसको प्रवन स्टेट गवर्मेंट ने करना है पुराना तजर्बा तो यह रहा कि कॉंग्रस की जो चरंजी सिंग चन्नी की सरकार थी वो राशन नहीं बांट पाए हमें ट्वीट करने पड़ते थे कि अभी इतने प्रतिता श्राथ सिंग मिला अच्छी बात है अगर मोदी जी का बेजा राशन चन्नी साब जुमलों से बाहर निकला है तो नहीं कर पाए अब मैं मान साब को सुन रहा था ठीक है आप आईए आगे आईए लेकिन ये बात केवल नारों और वादों तक ना रहे जो राशन श्री नरेंदर मोदी जी की भारती जनता पाटी की केंदर की सरकार गरीबों के लिए बेज रही है गरीब तल्यान अन योजना के तहट वो गरीबों के घर पहुंचना चाहिए वो आप डिपो के मादन से पंचाएं वो घर घर पंचाएं लेकिन ये जुमले ना रहें ये प्रैक्टिकल होनी जाए आपने कहा लेकिन रवद केज्रिबाल जी कहुरे कि दिल्ली में वो करना चाहते थे पर केंद सरकाल ने लागूण की कोठी के मिलने के बजाए किसी गरीब के घर पहुंचे तो पहुंचना चाहिए आखरी सवार रहेगा उन्होंने कहा है कि 75 साथ देश को आजात हुए हो गए लेकि दुर्भाग्या है कि अभी भी लोगों को राशन लेने के लाइनों में लगना पड़ता इस पे भाजपा स थेला देती है अपनी तरफ से उत्राखंड की सरकार थेला देती है वहां के लोकल चुनोये विधायक सांसत थेला दे के बेजते आप कुछ करिए तो सही केवल ब्यान बाजी और जुमले बाजी से बाहर तो आए